एक बार सिदार सिदानी साब भी हमारे साथ ने जरा एक बार उनसे राई ली जाए इस बड़ी डेवलोप्मेंट पर सिदार जी कैसे देखते हैं आप आइटी सी की तरफ से खबर आती हुद दिखरी होटल कारों बाहर को डी मर्ज किया जाएगा फीर बांज कोई एक काफे अच्छी खबर है क्योंकि वैल्य आनल कि दिखेगा जो भी शेर होलडर रहा उनको और वैल्य अनल कि से बहुत अच्छा होता है जैसे कि अभी रिलाइंस में हमने रिलाइंस में देखा कि फेनेंशल सर्विसस का डी मर्जर हुआ वैल्य आनल कि वै इंटर्म्स अब उक्यूपेंट से इंप्रोफ हो रहे हैं और इनके तो सेविन स्टर होटेल से इनमें भी उक्यूपेंट सी बहुत अच्छा दिख रहे हैं तो यह अच्छी खबर है इसे के साथ एक रिक्वेस्ट एक व्यूगल थोड़ा सा से इंतजार करें हम इस बड़ी खबर पर हैं इस वक्त सिदार जी तो बड़ा डेवलोप्मेंट जो होता हो दिखा दीप वह है कि होटल कारोबार जो अलग होगा जो डीमस कंप्यों होगी उसमें आइटी सी लिमिटेट की 40% हिलसेदारी रहेगी यानिकि ब्रोडली सबसे बातर को अंदाज़त था काफी दिन से इसकी बात चल भी रहती है और इस टॉक में जो बड़ा रनफ होता हो दिखा वो भी यही रनफ था तो आई तिंक एक बड़ा डवलोप्मेंट जो हुआ है वो यह है अब देखना होगा एक बार हमारी टीम आपके सामने जल्दी से आ अनिल जी अभी NBFC की बात ये शो की चल्चाई NBFC से स्टार्ट हुई और NBFC का ही स्टॉक है L&T Finance इस पे हमने टार्गेट डिविजन किया नतीजे आने के बाद शौट तर्म टार्गेट होगा 136 उपेगा 136 का और अगर लंबे समय के लिए रख लिया तो टार्गेट प्रफिटाबिटी एक सो चालीस परसेंट से थोड़ा सा कम बढ़े है एनाय ग्रोथ 14% निम्स बढ़के सारे 6% से बढ़के 8% के करीब निम्स आ गये हैं और रिटेल कर डिश्बस्मेंट है वो 25% से ग्रोव रहे हैं रिटेल का जो शेर है ओवर अवराल जो बुक है उसमे 80% के करीब का शेर है और जिसे हम कहते हैं जी एन पी एन पी ग्रॉस्ट नन परफॉर्मिंग एसेट यह भी गिर के आये हैं 4% के करीब रिटेल का जो एवे मैं वो 34% से ग्रोव हो रहा है तो एलेंटी फैनायन्स मुझे लगता है एन वे अपसी स्पेस में काफी बहुत में की रिजल्ट दिया है पहला टार्गेट शोट तम होगा 136 का और लंबे से में लॉंग तम 6-12 मेने के लिए 160 एक सो साथ तो यह है आपके लिए एलेंटी फाइनन्स चलिए बढ़िया हैं आईए कुछ और विगुल्स आपके लिए तयार है एक के बाद एक आने की तयारी मे पहले सुपर सिट सिद्दार जी के लिए बढ़िया है बताएं सर अने जी यह टॉक है एपील अपोलो अपील अपोलो जो स्ट्रक्टिल स्टील ट्यूब्स बनाती है इस पे खरेदारी की दाय है टार्गेट आपको रखना है फंदा सो रुपे का फिटीन हनेट उपीत का बढ़िया है और पेरिदे लिए जब्स पर फिटीज में हैं और प्रश्ट के लिए अपडेट नहीं आए हैं और अप्डेट ये कह रहे हैं कि छपंपर सेंट के वाजिम्ज में एजाफा हो तकता है वायो वाई बिस्ट्रेश तो रिजल्ट अच्छे आने को नहीं को तो यह आपके लिए अपके लिए अपके लिए आपके लिए अपके लिए एक बिगुल सिदाजी के लिए सूपर सेट बदाए सदाजी पांशू यह आटो मोबिल की कंपनी है टीवी एस ने निराश किया बट यह आटो मोबिल की कंपनी मुझे लगता है कि नतीजे अच्छे रहे थे अशोक लेलेंग अशोक लेलेंग पर खरिदारी की राए है तार्गेट चौट तम आपको रखना है वन एक का इसमें भी हमारे अब्रेट जाए है टार्गेट पोजिशनल रहेगा 215 का 188 और बैट 215 फाइफ फट्वेंडित्री के जो मार्किट शेर देखा गया है वो धाई परसेंट बढ़के 18 परसेंट पर देख रहे हैं हम एले सी लो चोटे जो कमर्शिल रहेकर होते हैं इसमे के 35 परसेंट का कंट्रीबुशन ट्रक्स के 15 परसेंट का कंट्रीबुशन और क्यूवन में अबने दिखा है 13 परसेंट रियलाइजेशन बहतर हुए है अब इत्ता मार्जिन पे एक्स्पैंड होके 10 परसेंट पे देखे गये हैं मेडियम हेवी कमर्शिल वेहिकल में ग्रो स्पेस में अच्छा परफॉर्म कर सकता है मैनेजमेंट की गाइडिंस भी अच्छी है शौट टम टागेट रहेगा 188 और पॉजिशनल टागेट रहेगा 215 ओके तो यह है आपके लिए राए अशोक लिलेन पर आईए बैंच से बेनिफिट तयार है आशिश हमारे साथ आशिश जी छे स्टॉक एंशर बैंड में हमारे शे हैं अल्रेडी हैं इनमेंसे तीन तो लग रहा है कि आज निकल जाएंगे एक ने तो कन्फिर्म कर दिया है अब लेंटी फिनांस है 76% है मार्केट वाइट पोजिशन मेंट 80% से नीचे आगी है और बेंच से बार भी आ रहा है और जाए तो कली मेसेज करेंगे तार्गेट अचीव थैंक यू उनका थैंक यू पूरा आता है मेसेज अगर जाए और बेंचे अधाम करेंगे मेसेज अगर दोनों वजन बढाने वाले फैट ऑके यह और शक्कर आये तब तक विजह विजह आप से भी विज़ा लेनी है तो पहले तो मैं सबसे विजा लेनूं उनल जी सामने लेखिए मैं आप से विज़ा ले रहा हूं सचिन जी, कुनाल जी, सुमिच जी, वागले साफ और साथी साथ सुमिच जी का बहुत धन्यवाद, धन्यवाद हिमान्शु जी का, जै ठक्र साब का, सिद्धार जी का और आशियो सरकामिंद्री से शुक्रिया, बहुत बहुत आप सबका मरसाथ देने के लिए, इस शो में आपके लिए बस दो मिनट में